जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 14 अप्रैल 2022 को होने वाले सूर्य के राशि परिवर्तन के बारे में। जानेंगे सूर्य के राशि परिवर्तन से धनु राशि के लोगों की दिनचर्या पर क्या प्रभाव पड़ेगा और आपका व्यापार, व्यवसाय, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन कैसा होगा, जानेंगे सभी बातों के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। ज्योतिष में सूर्य को सभी ग्रहों का राजा माना जाता है और ज्योतिष में यह सीधे तौर पर मानव शरीर को प्रभावित करता है, जिस कारण इसे बेहद महत्वपूर्ण ग्रह के रूप में देखा जाता है और सनातन धर्म में सूर्य को रवि या सूर्य देव की उपाधि प्राप्त है। सूर्य जातक को जीवन में सभी प्रतिकूल घटनाओं से लड़ने में जीवन शक्ति, ऊर्जा और अच्छी रोग प्रतिरोधक क्षमता प्रदान करने के साथ साथ उसे बेहतर शारीरिक चरित्र भी प्रदान करते हैं। सूर्य ग्रह के मित्र ग्रह चंद्रमा, मंगल और गुरु बृहस्पति हैं, जबकि शनि और शुक्र को इनका शत्रु माना जाता है और ये बुध ग्रह के नजदीकी तटस्थ और सामान्य व्यवहार करते हैं। इसके अलावा मेष राशि में सूर्य उच्च के होते हैं और तुला राशि में नीच के होते हैं। सूर्य ग्रह जो हमारी आत्मा, नेतृत्व और प्रशासनिक नीति का कारक हैं, वो अब 14 अप्रैल 2022 गुरुवार के दिन आठ बजकर तैंतीस मिनट पर अपने मित्र ग्रह गुरु बृहस्पति की मीन राशि से निकलकर अपनी उच्च राशि मेष में प्रवेश करेंगे। तो ऐसे में सूर्य का अपनी उच्च राशि में विराजमान होना कई मायनों में बहुत फायदेमंद होगा। सूर्य का मेष राशि में गोचर सुफलदायी साबित होगा, क्योंकि मेष राशि के स्वामी मंगल सूर्य देव के मित्र होते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप मंगल की राशि में सूर्य की उच्च स्थिति जातकों के जीवन में सकारात्मकता लेकर आएगी। इस दौरान जातक उत्साही, ऊर्जावान, आत्मविश्वासी, साहसी और हर चुनौती का सामना डटकर करने वाला होगा। धनु राशि के लोगों के लिए सूर्यदेव उनके नवम भाव के स्वामी हैं, यानी भाग्य भाव के स्वामी हैं, और यहाँ आपके भाग्य का आपको भरपूर साथ मिलेगा। इस गोचर के दौरान आपके प्रेम संबंध, आनंद, सुख, रोमांस के पंचम भाव में सूर्यदेव विराजमान होंगे। कार्य क्षेत्र पर इस गोचर के दौरान यदि आपका जीवन साथी कामकाजी है तो यह समय आपको कार्य क्षेत्र में अच्छा लाभ देने वाला होगा। इस गोचर के दौरान आपको मान सम्मान, नाम, शोहरत, लोकप्रियता सब कुछ मिलेगा।
साथ ही इस राशि के जो लोग नौकरी पेशे से जुड़े हुए हैं, उनकी वेतन वृद्धि संभव है, पदोन्नति संभव है। धन पक्ष की बात करें तो यह गोचर आर्थिक स्थिति को मजबूत बनाएगा। और सूर्य के साथ साथ यहाँ राहु भी आपके पंचम भाव में युति कर रहे हैं और बुधदेव भी आपके पंचम भाव में है। तो पंचम भाव में सूर्य और बुध एक साथ हैं, जिसकी वजह से बुद्धादित्य राजयोग बन रहा है और तीनों ग्रह एक साथ विराजमान हैं। तो यह स्थिति आपके लिए काफी बेहतर साबित होगी। और जब कोई अशुभ ग्रह या कम प्रभाव वाला ग्रह शुभ ग्रह के साथ होता है, जैसे कि यहाँ अब राहु सूर्य के साथ हैं, सारू राहु सूर्य के साथ युति कर रहे हैं, तो राहु भी सूर्य के जैसे परिणाम देने वाले होंगे, क्योंकि राहु जिस ग्रह के साथ युति करता है, जिस ग्रह के साथ जिस भाव को देखता है, वैसा ही फल देता है। तो राहु भी यहाँ आपको सपोर्ट करेगा, सूर्य के परिणाम में बढ़ोतरी होगी और सूर्य बुद्धादित्य योग भी बना रहे हैं। तो यहाँ शिक्षा क्षेत्र से जुड़े लोगों को, छात्रों को विशेष फल की प्राप्ति होगी, ज्ञान में वृद्धि होगी, सोचने समझने का स्तर अच्छा होगा और आपके अंदर एक एनर्जी होगी, ऊर्जा का उत्साह होगा, जिसकी मदद से आप अपने कार्य को समय पर पूरा करने में सक्षम होंगे, जिससे ऑफिस में आपके बॉस, आपके सहयोगी आपका सम्मान करेंगे और आपके कार्यों की सराहना होगी। इस दौरान आपको कोई नई जिम्मेदारी भी मिल सकती है, जिससे आपका कद बढ़ेगा। इस राशि के जो लोग प्रेम संबंध से जुड़े हुए हैं, उन्हें थोड़ा सा सावधान रहना होगा, कुछ उतार चढ़ाव देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ अपनी वाणी पर संयम रखना होगा, क्रोध पर काबू रखना होगा, अन्यथा वाद विवाद की स्थिति आपके बीच की दरार को बढ़ा सकती है। इस दौरान आपके साथी या पार्टनर के अहंकार में वृद्धि होगी, इसके कारण उनके स्वभाव में भी नकारात्मकता देखी जा सकती है। इसलिए इस दौरान खुद को शांत रखें और अपने साथी को समझने का प्रयास करें। इसके अलावा जो लोग अपना खुद का कोई व्यापार व्यवसाय कर रहे हैं, उन्हें भी अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी, क्योंकि राहु एक तेज, चालाक और ताकतवर ग्रह है जो सूर्य के साथ युति कर रहा है और सूर्य यहाँ आपके भाग्य भाव को देख रहे हैं, नवम भाव को, तो इस दौरान भाग्य आपका साथ देगा, आपके भाग्य के सितारे बुलंद होंगे, आपको हर क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी, वो चाहे शिक्षा क्षेत्र हो, व्यापार व्यवसाय हो या अन्य कोई भी क्षेत्र हो, तो वहाँ आपको तरक्की के साफ-साफ संकेत दिखाई देंगे।
तो बुद्धादित्य योग सूर्य और बुध की युति से बनने वाला एक शुभ योग है और इस योग में फल बहुत अच्छे मिलते हैं, क्योंकि बुध बुद्धि का स्वामी है और सूर्य प्रतिष्ठा और तेजस्विता का तेजस्विता का। तो जब सूर्य और बुध एक साथ हों तो इन दोनों ग्रहों की शक्ति कई गुना बढ़ जाती है और इस योग से प्रभावित जातक के अंदर सोचने समझने की शक्ति कई गुना बढ़ जाती है। तो इस दौरान आप हर मुश्किल काम को आसानी से पूरा करने में सक्षम होंगे। आपकी जो सोच होगी वो अच्छी होगी। इस राशि के जो लोग एकल हैं, अविवाहित हैं, उनके विवाह के प्रस्ताव आने की पूरी संभावना रहेगी। और जो लोग विवाहित हैं और संतान हैं, उन्हें अपनी संतान के माध्यम से कोई अच्छी खबर सुनने को मिलेगी, जिससे आपका अच्छा नाम होगा, आपकी अच्छी प्रसिद्धि होगी, जिसके चलते आपके नाम और मान सम्मान और प्रसिद्धि में अच्छी बढ़ोतरी होगी। यहाँ सूर्य और राहु की युति आपके अंदर अहंकार भी पैदा कर सकती है, तो अहंकार से बचना होगा, गुस्से पर काबू रखना होगा, जल्दबाजी में कोई निर्णय ना लें, जो भी निर्णय लें अपने बड़े बुजुर्गों से या परिवार के सदस्यों से सलाह मशवरा करके लें। जल्दबाजी में लिया गया निर्णय नुकसान पहुंचा सकता है। तो ये जो समय होगा आपके लिए सकारात्मक बदलाव का होगा। कैरियर में, व्यापार व्यवसाय में वृद्धि दिलाने वाला होगा। और इस गोचर के दौरान कुछ लोगों के लिए वाहन, भूमि, अचल संपत्ति के रूप में कुछ नए निवेश या नए परिवर्तन होने की संभावना बनेगी। इस दौरान धर्म कर्म के कार्यों में रुचि रहेगी और ऐसा करने से आपको शांति और खुशी, संतोष की प्राप्ति होगी। स्वास्थ्य के लिहाज से यह गोचर अनुकूल साबित होगा। जितना हो सके तला भुना भोजन या मसालेदार भोजन करने से परहेज करें और अच्छे परिणाम प्राप्त करने के लिए, परेशानियों से बचने के लिए सुबह स्नान आदि करने के बाद सूर्य को अर्घ दें और सूर्य मंत्र का जाप करें तो शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जय माता दी दोस्तों।